Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की बात करेंगे। इससे पहले जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है फर्स्ट यूनिट के, वो सभी हमने एक एक करके डिस्कस कर लिए हैं। अब हम बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है आपसे कह रहा है, सबसे पहले हम बता दें कि इससे पहले हमने पढ़ा था ब्रायोफाइट को, ठीक है, ब्रायोफाइट जो कि आपके बहुत छोटे छोटे पौधे होते हैं जो कि आपके नम और छायादार स्थानों पर उगते हैं, उसी से संबंधित आपके टेरिडोफाइट होते हैं, ठीक है, टेरिडोफाइट। लेकिन इनमें थोड़ा अंतर होता है। ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट को हमने डिस्कस कर, ली, कर, कर लिया है, वहां पर आप देख लेना, ठीक है, दोनों में आपको अंतर पता चल जाएगा। आज हमसे पूछा है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर पहला है आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का, कह रहा है सिलेजनेला जो कि एक पौधा है आपका, ठीक है, टेरिडोफाइट जाति का एक पौधा है। कह रहा मैं हेट्रोस्पोरी, हेट्रोस्पोरी एवं बीज की प्रकृति का वर्णन कीजिए। या आपसे इस तरह से पूछ सकता है इसी क्वेश्चन को कि टेरिडोफाइट में विषम बीजाणुकता, ठीक है, हेट्रोस्पोरी को ही क्या कहते हैं, विषम बीजाणुकता कहते हैं, तथा बीज स्वभाव, ठीक है, जो लिखा था आपका बीज की प्रकृति या बीज हैबिटेट के संदर्भ में निबंध लिखिए, ठीक है, तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक, ठीक है। Write an essay on the heterospory and seed habit in the pteridophytes. तो चलिए डिस्कस करते हैं कि आपका जो सिलेज, सिलेजिनेला है, टेरिडोफाइट वर्ग का एक पौधा है, इसमें आपका विषम बीजाणुकता क्या होता है, ठीक है, विषम बीजाणुकता या हेट्रोस्पोरी तथा आपका सीड हैबिट यानी कि जो आपका बीज है उसका स्वभाव क्या होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे। कह रहे हैं एक ही पौधे से विभिन्न आकार के दो प्रकार के स्पोर्स का पाया जाना आपका क्या कहलाता है, हेट्रोस्पोरी। यानी कि जो आपका पौधा है टेरिडोफाइट में आपका पौधा है, इसमें अगर स्पोर्स पाए जाते हैं लेकिन दोनों का आकार कैसा हो, डिफरेंट हो, ठीक है, आकार कैसा हो दोनों का, डिफरेंट हो, भिन्न हो दोनों एक दूसरे से, और प्रकार कैसे हो दो, ठीक है, यानी कि जो आपके स्पोर्स हैं वो आपके दो प्रकार के हों और दोनों के आकार कैसे हो, एक दूसरे से डिफरेंट हो, तो इसी को क्या कहते हैं, हेट्रोस्पोरी कहते हैं या विषम बीजाणुकता कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, विषम बीजाणुकता के नाम से जानते हैं, ठीक है। कह रहा है हेट्रोस्पोरी सिलेजिनेला में सामान्य रूप से देखने को मिलती है, यानी कि हम कह सकते हैं कि जो आपका सिलेजिनेला है इसमें आपको दो प्रकार के और विभिन्न आकार के जो है स्पोर्स देखने को मिलते हैं, ठीक। कह रहा है किंतु और कुछ एग्जाम्पल दे रहे हैं, दे रखे हैं, आइसोइटियस, मार्सिलिया, और पिलुलेरिया, और क्या हो जाएगा आपका रेगनीडियम, ठीक है, रेगनीडियम और साल्विनिया एजोला, ये कुछ आपके एग्जाम्पल हैं जिनमें आपको जो है हेट्रोस्पोरी देखने को मिलती है, ठीक है, या हम कह सकते हैं कि विषम बीजाणुकता आपको इनमें देखने को मिलती है। उसके बाद कुछ फॉजिल्स हैं, फॉजिल्स मतलब इनका केवल अस्तित्व पाया जाता है, अब ये पौधे नहीं है, ठीक है, पहले हुआ करते थे लेकिन अब इनका केवल अस्तित्व है, मतलब इनके केवल फॉजिल्स ही प्राप्त है। फॉजिल टेरिडोफाइट में हेटेरोस्पोरी पाई जाती है, ये जो आपके कुछ टेरिडोफाइट दे रखे हैं इनमें पाई जाती है, लेकिन इनके अलावा कुछ फॉजिल्स, ठीक है, टेरिडोफाइट के कुछ आपको केवल जीवाश्म ही प्राप्त हैं, ठीक है, क्या जीवाश्म ही प्राप्त है, लेकिन उनके पौधे अब नहीं है, पहले हुआ करते थे तो इनमें भी देखने को मिलती थी, ठीक है, पाई जाती थी। कह रहा दो प्रकार के स्पोर्स में बड़े स्पोर्स को क्या कहते हैं, मेगा स्पोर, जो आपका बड़ा स्पोर होता है उसे क्या कहते हैं, मेगा स्पोर के नाम से कहते हैं, ठीक है। बड़ा स्पोर अगर आपका होगा उसे मेगा स्पोर और छोटा स्पोर होगा उसे माइक्रो स्पोर कहेंगे, ठीक है, तथा छोटे स्पोर को माइक्रो स्पोर कहा जाता है। यह स्पोर्स क्रमशः mega sporangia, mega sporangia and micro sporangia, जो आपका बड़ा स्पोर होगा जिसे मेगा स्पोर कहते हैं वो आपका मेगा स्पोरेंजिया में पाया जाता है, और जो आपका छोटा स्पोर जिसे माइक्रो स्पोर कहते हैं वो आपका माइक्रो स्पोरेंजिया में पाया जाता है, ठीक है। कह रहा है एक बात ध्यान देने की है कि इस बात को ध्यान रखना, कह रहा है कि माइक्रो स्पोर से मेल गैमेटोफाइट तथा मेगा स्पोर से फीमेल गैमेटोफाइट का विकास होता है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। जो आपका मेल गैमेटोफाइट है इसका विकास कहाँ से होगा आपका, माइक्रोस्पोर से। कहाँ से होगा, माइक्रोस्पोर से, ठीक है, कहाँ से होगा भाई, माइक्रोस्पोर से, और इसमें आपके मेल गैमेट्स पाए जाते हैं। दूसरा कह रहा है कि मेगा स्पोर्स में आपका फीमेल गैमेटोफाइट का निर्माण होता है, ठीक। तो इतना ध्यान रखना है कि माइक्रोस्पोर से मेल गैमेटोफाइट का विकास होता है और मेगा स्पोर से आपका किसका होगा, फीमेल गैमेटोफाइट का विकास होगा, ठीक है। इसके आगे कह रहा है इन्हें क्रमशः क्या कहते हैं, माइक्रो गैमेटोफाइट, क्या कहते हैं, एक को माइक्रो गैमेटोफाइट जहां पर आपका माइक्रोस्पोर्स का विकास होता है, और दूसरा क्या होता है आपका मेगा गैमेटोफाइट जहां पर आपका मेगा स्पोर्स का विकास होता है भी कहा जाता है। तो इनको हम क्या कह सक-, कहते हैं, माइक्रो गैमेटोफाइट या मेगा गैमेटोफाइट, ठीक है, दोनों पौधों को इस नाम से भी जाना जाता है। ऐसे टेरिडोफाइट जिनमें केवल एक ही प्रकार के स्पोर्स बनते हैं। अब कुछ टेरिडोफाइट आपके ऐसे होते हैं जिनमें जो स्पोर्स होते हैं वो कैसे होते हैं आपके, केवल एक ही प्रकार के होते हैं, उन्हें होमोस्पोर्स कहते हैं। क्या कहते हैं, होमोस्पोरस कहते हैं, ठीक है। होमो मतलब समान, स्पोर्स मतलब बीजाणु, तो इनमें समान एक ही तरह के जो स्पोर्स पाए जाते हैं कहलाते हैं होमोस्पोर्स। कह रहा है होमोस्पोर्स में सेक्स डिफरेंशिएशन गैमेटोफाइटिक अवस्था में होता है। इनमें जो आपका सेक्स डिफरेंशिएशन होता है या लैंगिक भिन्नता होती है कब पाई जाती है, गैमेटोफाइटिक अवस्था में, ठीक है। यानी कि जब गैमेटोफाइट का निर्माण हो रहा होता है उस अवस्था में जो है इनका इनमें अंतर पाया जाता है। जबकि हेट्रोस्पोरस टाइप में यह स्पोरोफिटिक अवस्था में शुरू हो जाता है और आपका जो हेट्रोस्पोरस होता है विषम बीजाणुक होती है प्रकार के जो आपके पौधे होते हैं उनमें यह कब पाया जाता है? स्पोरोफिटिक अवस्था में, ठीक है। कब? स्पोरोफिटिक अवस्था शुरू होने से ही इसका जो है डिफ्रेंशिएशन हो जाता है या दोनों में अंतर पाया जाता है। कह रहा है माइक्रोस्पोर्स तथा मेगास्पोर्स में अंतर इनकी स्पोरोफाइट पर निर्भरता से, निर्भरता के कुछ एडवांट एडवांटेजेस भी हैं, ठीक है। किसके? जो आपका माइक्रोस्पोर है और मेगास्पोर, इन दोनों में कुछ अंतर है, ठीक है। तथा इनकी स्पोरोफाइट पर निर्भरता के कुछ क्या है, इन दोनों के कुछ एडवांटेज हैं या इनके कुछ गुण हैं, ठीक है। कह रहा है फर्न के गैमेटोफाइट अपने पोषण के लिए सॉइल तथा एनवायरमेंटल क्या है कंडीशंस पर निर्भर करते हैं, ठीक है। किस पर? सॉइल पर या आपके एनवायरमेंटल कंडीशन पर निर्भर करते हैं। कौन? फर्न। फर्न ही आपका क्या है, एक टेरिडोफाइट है। क्या है आपका? टेरिडोफाइट है, ठीक है। जो किस पर डिपेंड करता है, इसके गैमेटोफाइट अपने पोषण के लिए या तो सॉइल पे डिपेंड करते हैं या किस पे करते हैं, आपके एनवायरमेंटल कंडीशन पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। जबकि कह रहा सिलेजिनेला में गैमेटोफाइट को स्पोरोफाइट से पोषण मिलता है। सिलेजिनेला की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है, गैमेटोफाइट को पोषण कहाँ से मिलता है, स्पोरोफाइट से, ठीक है। गैमेटोफाइट को पोषण कहाँ से मिलता है आपका, स्पोरोफाइट से मिलता है, ठीक है। और बाह्य परिस्थितियों पर अधिक निर्भर नहीं रहना पड़ता है, तो ये बाह्य परिस्थितियों पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। कौन आपका, ये क्या आ गया, सिलेजिनेला, ठीक है। सिलेजिनेला आपका बाह्य परिस्थितियों पर, या हम कह सकते हैं कि सॉलिड और सॉइल और आपका एनवायरमेंटल कंडीशन पर ये डिपेंड नहीं करता है। कौन? सिलेजिनेला। इसको पोषण कहाँ से मिलता है, गैमेटोफाइट्स, ठीक है। गैमेटोफाइट को स्पोरोफाइट से जो है भोजन मिलता है। कह रहा सिलेजिनेला में हेट्रोस्पोरी पाए जाने से पादप विकास की एक महत्वपूर्ण अवस्था शुरू हो जाती है, ठीक है। क्या हो जाती है, एक महत्वपूर्ण अवस्था शुरू हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि इसमें आपका हेट्रोस्पोरी पाया जाता है। क्या? हेट्रोस्पोरी, यानी कि इसमें जो आपके बीजाणु होते हैं वो कैसे होते हैं, वो आपके डिफरेंट तरीके के होते हैं, ठीक है। दो आकार के होंगे। कैसे होंगे? दो आकार के और भिन्न प्रकार के होंगे, ठीक है। उन दोनों का आकार अलग होगा और उन दोनों के प्रकार भी जो है भिन्न भिन्न होते हैं। सिलेजिनेला के जीवन चक्र में हेट्रोस्पोरी के अतिरिक्त कुछ महत्वपूर्ण, इसके अलावा हेट्रोस्पोरी के अतिरिक्त कुछ आपके जो है कुछ महत्वपूर्ण करेक्टर्स पाए जाते हैं, ठीक है। हेटेरोस्पोरी के अलावा कुछ महत्वपूर्ण करेक्टर यानी कि कुछ, कुछ और इनके इंपॉर्टेंट लक्षण पाए जाते हैं जो जो सीड प्लांट में पाई जाने वाली सीड हैबिट से संबंधित हैं। किससे? सीड प्लांट्स में, यानी कि जो आप ऐसे पौधे होते हैं जिनमें आपके बीज पाए जाते हैं, ठीक है। सीड प्लांट्स में पाए जाने वाली बीज बीज हैबिट से कैसे होते हैं, संबंधित होते हैं, उन दोनों का एक दूसरे से लिंक होता है, ठीक है। जीवन इतिहास में पाए जाने वाले महत्वपूर्ण लक्षण जो सीड हैबिट के अत्यंत नजदीक होते हैं, किसके? सीड हैबिट के। किसके? सीड हैबिट के जो है बहुत ही ज्यादा नजदीक होते हैं। वो लक्षण आपके कुछ इस प्रकार हैं। कह रहा है दो प्रकार के स्पोर्स का विकसित होना क्या कहलाता है आपका? हेटेरोस्पोरी। दो प्रकार के स्पोर्स का निर्माण या इनका विकसित होना क्या कहलाता है आपका? हेटेरोस्पोरी, ठीक है। दूसरा कह रहा है मेगा स्पोर्स का अंकुरण मेगा स्पोरेंजियम में होता है। किसमें होता है? मेगा स्पोर जो आपके होते हैं वो कहाँ अंकुरित होते हैं, कहाँ जर्मिनेट होते हैं आपके? मेगा स्पोरेंजियम में। कह रहा है जिससे आपका फीमेल गैमेटोफाइट बनता है, ठीक है। मेगा स्पोर से आपका फीमेल गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन होता है। दूसरा कह रहा है माइक्रोस्पोर का अंकुरण कहाँ होगा आपका? माइक्रोस्पोरेंजियम में शुरू होता है। माइक्रोस्पोर का अंकुरण माइक्रोस्पोरेंजियम में शुरू होता है, ठीक है, जिससे क्या होगा आपका?